हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो पुराना लैपटॉप है वो परचेज करते हैं। तो वो पुराना लैपटॉप जैसे ही परचेज करते हैं तो बहुत सारी गलतियां करते हैं पुराना लैपटॉप खरीदते टाइम। तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि जब भी आप एक ओल्ड लैपटॉप खरीदते हो तो आपको क्या क्या सावधानियां रखनी है और उसमें क्या क्या चेक करना होता है कि आपको प्रॉपर पता चल जाए कि लैपटॉप है वो परफेक्ट है या नहीं है, या किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है तो वो भी मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा Technical dost India के चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट के हुए वीडियो शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आप एक ओल्ड लैपटॉप लो तो उसके अंदर आपको क्या क्या चेक करना होता है। तो जो फर्स्ट ऑफ फर्स्ट सबसे पहले होती है कि लैपटॉप की कंडीशन या बॉडी आपको पूरी तरीके से वो चेक करनी होती है। तो पूरी तरीके से जब भी आप एक ओल्ड लैपटॉप खरीदते हो तो एक अच्छे तरीके से आपको बॉडी है वो पूरी की पूरी लैपटॉप की एकदम चेक कर लेनी है कि कहीं से किसी भी प्रकार से जो बैटरी लैपटॉप की जो बॉडी है वो कहीं से टूटी हुई नहीं हो, टूटी हुई होगी तो आपका लैपटॉप है वो कम चलेगा। तो सबसे पहले आपको वो सारी चीजें हैं वो चेक कर लेनी है। सबसे पहले ये होता है कि आपने बॉडी चेक कर ली, उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली लैपटॉप को ऑन कर लेना है। उसके बाद यूएसबी पोर्ट जितने भी होते हैं सारे के सारे है वो चेक कर लेना है, बाय मिस्टेक कोई भी यूएसबी पोर्ट है वो खराब न हो। और उसके बाद ऑक्स केबल चेक कर लेना है, डीवीडी राइटर चेक कर लेना है। और सबसे जरूरी बात है कि आपके लैपटॉप में एसएसडी है या एचएसडी है, दोनों है वो चेक कर लेना है। एसएसडी और एसएसडी का मतलब होता है कि एचएसडी के अंदर आपका लैपटॉप नॉर्मली चलता है, जबकि एसएसडी के अंदर लैपटॉप है वो आपका एकदम मक्खन की तरह है वो दौड़ता है, भागता है एकदम स्पीड से। तो ये तो रही जेन्युइन नॉर्मली बातें। अब लैपटॉप को अंदर से हम लोग कैसे चेक करने वाले हैं वो भी आपको मैं सारी चीजें वो स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ all आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन डिटेल, रैम वगैरह या ग्राफिक कार्ड है या नहीं है उसको चेक करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, अपने
सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है और आपको यहाँ पे लिखना है RUN run, run लिख के यहाँ पे आपको कोई भी जो कमांड फाइल है वो आपको यहाँ पे देना है DXDIAG। Simply ये आपको है वो सर्च करना है और यहाँ पे इंटर कर देना है। और यहाँ पे जैसे ही यस आए तो आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, यस कर देना है। जैसे ही आप यस करोगे तब यहाँ पे आपको अपने लैपटॉप की जो पूरी डिटेल्स वगैरह है वो सारी की सारी है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। देखिए ये यहाँ पे जो भी प्रोसेस है, जो विंडो लगा हुआ है, देखो Core i5 8 generation है, तो ये रैम वगैरह सारी है वो यहाँ पे शो कर देता है, आप देख रहे हो इसके अंदर। यदि आपको ग्राफिक कार्ड चेक करना होता है तो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड के वो सारी की सारी डिटेल्स है वो आ जाती है। तो इस तरीके से सिंपली आप किसी भी लैपटॉप के अंदर ग्राफिक कार्ड वगैरह या उसकी जो भी डिटेल्स वगैरह है वो सारी यहाँ पे आप है वो देख सकते हो और आइडिया लगा सकते हो कि उसका क्या प्रोसेसर है, क्या रैम वगैरह है सारी।
तो इस तरीके से आप बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से वो चेकआउट कर सकते हो लैपटॉप को।
तो इस तरीके से आप अपने लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन या ग्राफिक कार्ड वगैरह सब रैम रोम सब वो चेक कर सकते हो ईजिली। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप के अंदर कीबोर्ड है वो चेक करना है कि कीबोर्ड में किसी भी टाइप की की वगैरह काम नहीं करती है या कोई भी कीबोर्ड के अंदर इशू है या कोई दिक्कत है या कोई प्रॉब्लम है, कीबोर्ड प्रॉपर है वो वर्क नहीं कर रहा। तो उसके लिए भी आपको सिंपली क्या करना है, अपना लैपटॉप का क्रोम ब्राउजर ओपन करना है।
ब्राउजर पे आना है और यहाँ पे आपको लिखना है कीबोर्ड टेस्टिंग। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कीबोर्ड टेस्टिंग। तो यहाँ पे आपको सिंपली कीबोर्ड टेस्टिंग ऑनलाइन पे सर्च करना है। यहाँ पे आ जाएगा कि विंडोज़ है या मैकबुक है। तो मैं विंडोज़ सिस्टम में कर रहा हूँ। तो अब आप यहाँ पे की के सारे बटन है वो एक एक दबा के वो चेक कर सकते हो और जो बटन चेक हो चुके हैं उन पे ऐसा है वो टिक हो जाएगा, गहरा हो जाएगा, बाकी ये गहरे नहीं होंगे। तो जैसे जैसे अपने दबाते जाएंगे वैसे वैसे टिक है वो गहरे होते जाएंगे। इसका मतलब वो बटन है वो सारे के सारे वो प्रॉपर वर्क कर रहे हैं। जैसे देखो मैं आपको थोड़ा सा डेमो के लिए दिखा देता हूँ। तो ये सारे के सारे बटन है वो प्रॉपर वर्क कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप वो चेक कर सकते हो, बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से पूरा कीबोर्ड है।
तो इस तरीके से आप अपने लैपटॉप के अंदर कीबोर्ड है वो भी चेक कर सकते हो। अब बात रही आपके लैपटॉप की सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट कि जब भी आप लैपटॉप लेते हो तो बेसिकली उसके अंदर कैमरा है वो प्रॉपर वर्क करना चाहिए। तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है,
तो दोस्तों बात जब विंडोज़ 10 की आती है तो विंडोज़ 10 के अंदर यहाँ पे हम सिंपली है वो कैमरा है वो आराम से चेक कर सकते हैं। लेकिन जब अपने बात करते हैं विंडोज़ 7 के अंदर, तब आपको यहाँ पे लिखना है वेब कैमरा टेस्टिंग और फर्स्ट ही फर्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, डिटेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे web my test my web cam पर क्लिक करना है और आपका कैमरा है वो लैपटॉप का ईजीली है वो चेक हो जाएगा।
और अब सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है, जो आप ओल्ड लैपटॉप खरीदते हो उस समय यदि आप जिससे लैपटॉप ले रहे हो उसके पास बिल अवेलेबल हो जाता है लैपटॉप का, जब उसने बाई किया था उस टाइम का, तब उसके अंदर आपको सारी डिटेल्स मिल जाती है, जिससे आपको पता चल जाता है कि बैटरी चेंज की हुई है या नहीं की हुई, उसका चार्जर ओरिजिनल है या नहीं है, ये सारी डिटेल है वो आप उसके बिल के अंदर है वो चेक कर सकते हो। तो जहाँ तक कोशिश यही करना कि बिल मिल जाए, वरना बिल नहीं मिले तब आप लैपटॉप को अपने अच्छे तरीके से चेक कर लेना है, बैटरी वगैरह की ओरिजिनल है या नहीं है, वो सारी आप जब भी अपने लैपटॉप को ओपन करोगे तो उसके अंदर एक सीरियल नंबर होगा, उसको आप ऑनलाइन गूगल पर भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों मेन जब अपने ओल्ड लैपटॉप खरीदते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना लैपटॉप है वो खोल के वापस बंद करके अच्छे से चेक कर लेना है कि किसी भी प्रकार की हिंज के अंदर, जैसे मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, इस टाइप से कोई भी हिंज है वो बाय मिस्टेक लैपटॉप के अंदर टक्कर रहे हैं या अपने लैपटॉप को ऑन ऑफ कर रहे हैं, तब लैपटॉप में किसी भी प्रकार का इशू या दिक्कत आ रही है।
ये तो रही मेन नॉर्मल जो भी बेसिक दिक्कतें होती है वो। अब उसके बाद अपने लैपटॉप खरीदते हैं, लैपटॉप अपना पावर मोड में ऑन है, जैसे ये लैपटॉप अभी चल रहा है, जैसे ही आपको स्क्रीन पर मैं दिखाई दे रहा हूँ, लैपटॉप मैंने ऑन किया, लैपटॉप ऑन हो रहा है। सिंपली अब आपको करना क्या है, लैपटॉप को हल्का सा बंद करना है थोड़ा सा और वापस उसको ऑन करना है। तो आपको देखना क्या है कि क्या लैपटॉप स्लीप मोड में चला गया। तो देखो जैसे ही मैंने इसको बंद किया तो लैपटॉप की स्क्रीन है वो बंद हो गई, और जैसे ही उसको ऑन किया तब उसकी जो स्क्रीन है वो ऑन हो गई। तो ये क्या होता है, लैपटॉप स्लीप मोड में चला जाता है। तो ऐसे लैपटॉप में क्या होता है, स्लीप मोड में नहीं जाता तो उनके जो सेंसर है वो यहाँ से या तो निकाल लिए जाते हैं या फिर बाय मिस्टेक सेंसर वगैरह है वो खराब हो जाते हैं। तो ये जरूर चीज़ आप चेक कर लें लैपटॉप जब भी खरीदते हो तो कि उसका सेंसर है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। अब ये तो रही बेसिक जो भी अपने खरीदते हैं। उससे पहले आपको थोड़ा सा लैपटॉप के अंदर हैवी टास्किंग करके देख लेना है कि कहीं फैन ओवर हीट तो नहीं कर रहा। जिससे ओवर हीट करने से क्या है, आप लैपटॉप जब भी चलाओगे तो ओवर हीट करेगा तो आप बहुत सारी दिक्कतें होंगी, या लैपटॉप कुछ देर चल के बंद हो जाएगा, या उसकी लाइफ है वो ज़्यादा नहीं रहने वाली। तो जो ओवर हीट कर रहे हैं लैपटॉप, तो ऐसे लैपटॉप है वो बिल्कुल भी परचेज न करें, क्योंकि आपको लाइफ में ऐसे लैपटॉप है वो बहुत सारी दिक्कतें देने वाले हैं। और मेन जो दिक्कत है वो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया आपको कि USB जो पॉइंट है वो सारे चेक कर ले, VGA check कर ले, HDMI check कर ले, ये सारे पोर्ट है वो अच्छे से चेक कर ले, उसके बाद ही एक ओल्ड लैपटॉप है वो बाई करें और आप अपने लैपटॉप को अच्छे से है वो केयरिंग करें। तो मैंने लैपटॉप के बारे में जो बेसिक नॉलेज है वो मैंने आपको देने की कोशिश की। I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपको नॉलेज मिल रहा है दोस्तों। यदि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है और आपको नॉलेज मिल रहा है तो दोस्तों एक लाइक जरूर करें। और हाँ दोस्तों, ऐसे टेक्निकल से रिलेटेड और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको टेक्निकल से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोज़ है वो मिलते रहेंगे, चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे डेस्कटॉप हो या मोबाइल से रिलेटेड जो भी वीडियोज़ वगैरह है वो सारे इसी चैनल पर मिलते रहेंगे। तो कीप सपोर्ट।